हेलो दोस्तों, इस वीडियो पे हम ये देखने वाले हैं निफ्टी और bank nifty कल एक्सपायरी डे पे कौन से दिशा पे जा सकते हैं और उसके साथ साथ क्या होना चाहिए हमारा ऑप्शन का स्ट्रेटेजी भी। लेकिन उससे पहले मैं ये दिखाना चाहूंगा, ये कल हमारा जो वीडियो था निफ्टी और bank nifty पे, इधर मैंने क्या डिस्कशन कर चुका था कि इधर से मार्केट जो ऐसा कर करके आएगा नीचे की तरफ, राइट। तो मार्केट आज क्या एग्जैक्टली वही नहीं किया, ये जो 38% का लेवल, 50% का लेवल और 61% का लेवल, जिसको मैं first second and third target बोल रहा था, आज bank nifty में जो भी प्राइस एक्शन हुआ ये 5 मिनट का टाइम फ्रेम पे मैं दिखाना चाहूंगा, क्या वही 38% जो मैं कल का वीडियो पे डिस्कशन कर चुका था उधर से ये बाउंस बैक नहीं किया, ऑफकोर्स किया। उसके बाद 50% से भी एग्जैक्टली वहीं से ही बाउंस बैक किया एंड then ये थर्ड जो हमारा टारगेट था 61% उसको भी इसने हिट कर चुके हैं और बाकी जो ये एक्स्ट्रा मिला है ये हमारे लिए बोनस है। और इसको आप इचिमोकू से कैसे ट्रेल कर सकते हैं वो भी मैं दिखाऊंगा, बट मोटा मोटा अभी के लिए कल जो हमारा टारगेट था वो हिट हो चुके हैं और इसके बाद ये एक्सपायरी डे पे कौन सी दिशा पे जाएगा अभी बस वही देखना बाकी है। इसके लिए मैं निफ्टी का 2 आवर का टाइम फ्रेम पे मैं वही दिखाना चाहूंगा जो पिछले कुछ दिन से बता भी रहा था कि इधर से जो मार्केट होने का चांस है कि ये आपका ए है, ये बी है, ये सी के अंदर 1 2 3 4 5 करके नीचे आएगा, ये हमारा मेन काउंट था। तो मेरा एक्सपेक्टेशन है कि मार्केट यही करे कि ये सी के लिए मार्केट नीचे चले आए और ये वाला फोर्थ वेव इधर कंप्लीट कर दें, ये फिफ्थ के लिए अप साइड पे जाए, क्योंकि मुझे लग रहा है कि अभी से इधर से एक मेजर टॉप बन गया, ये मुझे नहीं लग रहा, मुझे लग रहा है कि ये फिफ्थ वेव के लिए अभी भी थोड़ा अप साइड पे निफ्टी एटलीस्ट जाएगा। उसके लिए वो इधर कुछ समय तो बिता सकते हैं, जैसे कि इधर एक ट्रायंगल जैसा अगर कुछ बना के थोड़ा टाइम तो वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद भी इसको थोड़ा अप साइड पे जाकर ही एक टॉप बनाना है जो मुझे अभी भी लग रहे हैं। तो अब बात यह है कि ये वाला जो फॉल हुआ आज, इसको हम छोटा टाइम फ्रेम पे जाकर देखने चाहेंगे कि इधर से मार्केट कौन सी दिशा पे जा सकते हैं और ये निफ्टी और bank nifty कितना क्लोजली काम करते हैं वो भी मैं दिखाऊंगा इस छोटा टाइम फ्रेम पे जाकर। तो ये आज निफ्टी का 5 मिनट का चार्ट है, राइट। इधर आप अगर देखना चाहेंगे इसने लो कब बनाया, बारह बजकर पच्चीस मिनट पे। ये bank nifty ने भी अपना लो कब बनाया, ये bank nifty का 5 मिनट का चार्ट पे देखिए बारह बजकर पच्चीस मिनट पे। तो मैं आप लोगों को इससे पहले भी ये दिखा चुका था कि ये जो है कल 12:35 पे इसने अपना टॉप बनाया था और निफ्टी ने भी एग्जैक्टली 12:35 पे अपना टॉप बनाया था। तो निफ्टी और bank nifty एक ही दिशा पे चल रहे हैं। तो मैंने कल ही I think आप लोगों को बता चुका था कि इधर से bank nifty को देखकर भी आप निफ्टी पे ट्रेड कर सकते थे, क्योंकि निफ्टी जो है ये तो एक इंडेक्स है, इसके अंदर निफ्टी फाइनेंशियल जो सेक्टर है ये लगभग 33% के आसपास है। तो ये bank nifty हो या फिर फाइनेंशियल सेक्टर जो है ये अगर गिरेगा तो निफ्टी पे उसका असर दिखेगा और आप देख पा रहे हैं कि एग्जैक्टली वही हो रहा है, यह bank nifty और निफ्टी के अंदर ही एक दूसरे के साथ बहुत ही क्लोजली चल रहे हैं। तो आप सवाल ये आ जाते हैं कि कल निफ्टी और bank nifty कौन सी दिशा पे जाएगा। इसके लिए मैं ये वाला जो फॉल है निफ्टी पे इसका फिबोनाची रिट्रेसमेंट दिखाना चाहूंगा कि इधर से जो है ये वाला जो आज मार्केट में हाई गए हैं बारह बज के पच्चीस मिनट के बाद, ये लगभग आपका 50% जो टारगेट है उसको एग्जैक्टली हिट किया एंड then इधर से मार्केट फॉल करना चालू कर दिया। तो मैं निफ्टी का 2 आवर का टाइम फ्रेम पे जो बोल रहा था कि सी के अंदर 1 2 3 4 5 है, तो ये 1 हो गया, 2 हो गया था इस जगह के आसपास। तो ये जो बड़ा वाला 3 होगा इसके अंदर का जो 5 सब वेव है उसका मे बी 1 और 2 चल रहे हैं, ये वाला जो जगह है, और वेव 2 वेव वन का 50 परसेंट का जो लेवल है इसके आसपास तक आ सकते हैं, आई थिंक आपको भी पता है। और इसके बाद ये अगर मैक्सिमम इधर से अप साइड पे जाने का भी कोशिश किया तो ये मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि ये 61 एंड उससे ऊपर ये 78 परसेंट है, इसके आसपास तक जाएगा। लेकिन बात ये होते हैं कि ये जो बुक का नॉलेज है कि ये वेव टू सिक्सटी वन तक जाते हैं, 78 तक जाते हैं, 50 तक जाते हैं, क्या ये इधर भी काम पे आएगा? मुझे नहीं लग रहा कि ये होना चाहिए। तो एक्चुअली मेरा एक्सपीरियंस क्या बोल रहे हैं, मेरा एक्सपीरियंस ये बोल रहे हैं कि जब मार्केट ये थर्ड वेव के अंदर का वन टू बनाते हैं तो जो बुक्स पे लिखा हो, हुआ होते हैं कि ये वेव टू वेव वन का 61.8% के आसपास चले जाते हैं, वो नॉर्मली होता नहीं, क्योंकि थर्ड वेव पे बहुत ज़्यादा पावर रहते हैं, बहुत ज़्यादा प्रेशर रहते हैं। तो ये वन टू थ्री फोर फाइव अगर बनेगा तो ये टू इतना ऊपर नॉर्मल नहीं जाते, तो ये one two three four five ऐसे ही कुछ हो जाते हैं। ओके, तो इसीलिए मैं ये एक्सपेक्ट नहीं करूंगा कि ये वाला जो हाई है इसको तोड़ के मार्केट बहुत ही ऊपर चले जाए, जैसे कि 61% का लेवल, 78% का लेवल जाने के बाद इधर से आए। अगर मार्केट कल सपोज कि इधर से इतना अप साइड पे चला गया तो मैं क्या एक्सपेक्ट करूंगा, मेरा एक्सपेक्टेशन होगा कि ये वाला जो हाई है इसको तोड़ दिया तो मोस्ट प्रॉब्ली इधर से एक बहुत बड़ा जो फॉल का एक्सपेक्ट कर रहा था उस पर पावर है ही नहीं, इसीलिए मार्केट को इतना बड़ा रिट्रेसमेंट होने दे रहे हैं। तो मे बी मार्केट जो है इधर से न्यूट्रल या फिर जो दूसरा एक ऑल्टरनेट काउंट दिखा रहा था निफ्टी का ये टू आवर का टाइम फ्रेम पे जाकर कि ये जो है ये पूरा का पूरा मे भी एक ट्रायंगल होने का पॉसिबिलिटी दिखा रहा है, तो मैं यही एक्सपेक्ट करूंगा तब जाकर, जब तक ये वाला जो लो है इसको ना तोड़े ऑब्वियसली निफ्टी का टू आवर का टाइम फ्रेम पे। लेकिन छोटा टाइम फ्रेम पे मेरे लिए ये जो एक लेवल है ये बहुत एक इंपॉर्टेंट लेवल है। तो अभी चलिए इसके अंदर जाकर देखते हैं कि इसके अंदर जो सब वेव्स है वो कैसा है और आज पूरा दिन पे आप कैसे इसको ट्रेड कर सकते थे वन मिनट का टाइम फ्रेम पे सक्सेसफुली। और ये जो पूरा का पूरा राइज हो फॉल हो इसको भी आप ले सकते थे, वो भी मैं जाकर दिखाना चाहूंगा। इसके लिए मैं निफ्टी का वन मिनट का टाइम फ्रेम पे जाना चाहूंगा। तो अभी हम चले हैं निफ्टी का वन मिनट के टाइम फ्रेम पे। इधर मैं लाइव रिप्ले बार के मदद से आप लोगों को दिखाना चाहूंगा कि इधर से ये क्या कर रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको भी। तो इधर जो है निफ्टी स्टार्ट कर दिया और कल हमारा जो प्रेडिक्शन था कि इधर से मार्केट नीचे ही आएगा, तो आपको अगर इधर से कुछ मौका मिले तो ओबियसली वो डाउन साइड पे ही लेना चाहिए और अप साइड पे जाकर फंस नहीं जाना है, ठीक है, क्योंकि हमारा प्रेडिक्शन ओबियसली डाउन ही था। तो इधर से मार्केट क्या कर रहे हैं, ये वाला जो अपना लो बना है दिन का शुरू में इसको तोड़ के और भी नीचे आने का प्रयास कर रहे हैं। तो इधर से जो हो रहा है इसको मैं कैसे मार्क करना चाहूंगा, इधर से ये वाला जो जगह है इसको मोस्ट प्रॉब्ली ये आपका वन है, ये टू है, और ये वन टू के बाद क्या होता है कि बड़ा वाला थ्री बनेगा। तो मैं अगर ये वाला जो थ्री होगा इस थ्री को मैं इधर मार्क कर रहा हूँ, सपोज कि ये मेरा थ्री है, तो इस रेड कलर का थ्री के अंदर का मैं ब्लैक कलर से पांच सब मार्क करूंगा, वन टू थ्री फोर फाइव। तो ये मेरा मोस्ट प्रॉब्ली one two three four five हो गया और ये सब कुछ मिलाकर ये जो रेड कलर का थ्री है इसको इसने कंप्लीट किया। तो इसके बाद ये रेड कलर का कुछ फोर बनाएगा एंड then इधर से रेड कलर का ये फिफ्थ बनाएगा, तब जाकर ये सब कुछ कंप्लीट होगा, यानी कि ये जो बड़ा वाला फॉल है ये कंप्लीट होगा वन मिनट का चार्ट पे, ये मेरा मानना था। तो इसीलिए मैं इधर से एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि ये जो है आपका एक रेड कलर का फोर्थ भी बनाए, ठीक है। तो ये फोर्थ बनाने के लिए कैसा ये बना सकते हैं, चलिए वो देखते हैं। इधर से इसको मैंने वन, इसको अगर टू माना तो इधर टू बहुत ही छोटा है, तो इधर जो फोर्थ वेव होना चाहिए था वो एक्चुअली टाइम वाइज देखे तो टू और फोर का एक ऑल्टरनेशन होना चाहिए था। तो इधर जो ये फोर्थ वेव है, जो मुझे लग रहा है कि ये जो है ये एक ट्रायंगल जैसे बना था, जैसे फोर्थ वेव पे क्लियरली बनते हैं, तो मोटा मोटा एक ट्रायंगल बना है। तो इधर से ये ट्रायंगल के अंदर ये अगर ए है, बी है, सी है, डी है और ये ई है, तो ये डी वेव से नीचे जब भी जाते हैं तब आपको क्या करना चाहिए, इधर से एक सेल करना चाहिए था with this much as your stop loss. Okay, तो ये वाला जो जगह है इसको ये ई वेव के ऊपर आप स्टॉप लॉस और इस डी के नीचे ब्रेक डाउन पे आप एंट्री मान के ट्रेड करते तो आज पूरा दिन पे जो भी प्राइस एक्शन हुआ उसको आप ले सकते थे। और ये कुछ नया नहीं बता रहा हूँ, ये एक्चुअली बहुत बार इससे पहले भी बता चुका हूँ कि डी वेव जहां पर भी आप मार्क करेंगे उसको ब्रेक करेगा तो आप एक डिफेंसिव एंट्री ले सकते हैं। और अगर आपका एग्रेसिव एंट्री है तो ऑब्वियसली आप इधर से भी ले सकते थे, पर उतना एग्रेसिव मैं दिखा नहीं रहा हूँ कि वन मिनट का टाइम फ्रेम जो मैं इस्तेमाल करता हूँ, आप लोग अगर सिर्फ मुझे देखकर ही उसको अप्लाई करने का कोशिश करेंगे तो ऑब्वियसली आप लॉस करेंगे। तो इसीलिए मैं उसको डिस्कशन भी करना नहीं चाहता हूँ क्योंकि उसको मास्टर करना इतना आसान नहीं है। मैंने कुछ सालों से ये वन मिनट का टाइम फ्रेम पे प्रैक्टिस किया तभी जाकर ये वन मिनट का टाइम फ्रेम पे मैं ट्रेड कर पा रहा हूँ, क्योंकि मैंने कहीं नहीं देखा था कि वन मिनट का टाइम फ्रेम पे एलियट वेव काम करते हैं, ये कोई भी बोल भी रहे हैं, लेकिन मुझे लगा था, इसलिए मैंने दो तीन साल से प्रैक्टिस किया तभी जाकर ये वन मिनट का टाइम फ्रेम पे मैं ये सब जो पैटर्न है इसको मैं ढूंढ पा रहा हूँ। क्योंकि बहुत सारे लोग आप में से हैं जो सिर्फ क्या करते हैं कि और छोटा टाइम फ्रेम पे जाना चाहते हैं। मतलब आपको मैं अगर वन आवर का टाइम फ्रेम पे मैं दिखाऊं कि एक चार्ट रीडिंग के लिए वो लोग क्या करेंगे, फिफ्टीन मिनट का टाइम फ्रेम पे आएंगे, फिर फाइव मिनट और फिर वन मिनट का टाइम फ्रेम पे आएंगे, फिर और भी छोटा टाइम फ्रेम पे जाने का कोशिश करेंगे, क्योंकि उनको लगता है एलियट वेव का मतलब ये जो one two three four five ऐसा सिर्फ गिनती करना नहीं, उसके साथ साथ उसका जो डिफरेंट रिलेशन है प्राइस वाइज, टाइम वाइज और पैटर्न वाइज सब कुछ मिलाकर और भी कुछ डिफरेंट टेक्निक्स होते हैं, ये सब कुछ मिलाकर ही आप ये वन मिनट का टाइम फ्रेम पे सक्सेसफुल बनेंगे। लेकिन अगर आपको ये लगे कि और छोटा टाइम फ्रेम पे जाऊंगा तो मुझे क्लियरली दिख जाएगा, आपके पास बस यही मेथड है, तो ऑब्वियसली आप कभी भी वन मिनट का टाइम फ्रेम पे एट द लीस्ट ट्रेड नहीं कर पाएंगे। तब आपको मिनिमम फाइव मिनट या फिर पंद्रह मिनट का चार्ट पे जाकर ट्रेड करना चाहिए। तो अभी चलिए नेक्स्ट देखते हैं कि इसके बाद ये क्या करते हैं। तो ऑब्वियसली इसके बाद ये ऑब्वियसली इधर से और नीचे जाएगा, जो जाना चाहिए भी, तो इधर से जा रहे हैं। तो मैं जो बोल रहा था कि ये जो है ये अगर हमारा थर्ड है बड़ा वाला, तो हमारा जो फिफ्थ वेव कहाँ तक नॉर्मली हम एक्सपेक्ट करते हैं, नॉर्मली हम एक्सपेक्ट करते हैं कहाँ कि ये जो है 0.618% तक, राइट। ये जीरो से थ्री का 0.618% होता है हमारा फिफ्थ वेव का टारगेट, जो मैं कल का वीडियो या फिर ऑलमोस्ट हर पार्ट डे बोलता हूँ। तो ये जो है ये होना चाहिए हमारा टारगेट 702, इधर तक मार्केट ने आ गया and we should get out of the market on the bearish side, क्योंकि इधर से एक रिवर्स आ सकते हैं। और अगर इसके नीचे आप पकड़ कर रखना चाहेंगे तो एटलीस्ट मनी मैनेजमेंट करना चाहिए, इधर से थोड़ा थोड़ा करके बुक करना चाहिए था। तो नेक्स्ट टारगेट होगा ये 633 के आसपास तक, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इधर से क्या होते हैं। मार्केट ने थोड़ा आया, 78% को टच किया, इधर थोड़ा टाइम बीता एंड देन फिर वो जो अप साइड पे जाने के बाद बोल रहा था वो कर जा रहे हैं। तो इधर ये जो मुझे दिख रहा है कि ये एक दो तीन चार पांच, ये पांच सब पे ऊपर गया, तो मोस्ट प्रोबेबली ये अगर आपका ए भी हो सकते हैं या फिर वन हो सकते हैं। लेकिन जब मैं ये वाला फॉल को मैं पांच सब पे एक इंपल्सिव मार्किंग किया हूं तो ये वाला जो है ये हमारा एक करेक्टिव मार्किंग होना चाहिए। तो इसीलिए ये होना चाहिए हमारा ए ये होना चाहिए हमारा बी एंड देन सी के लिए एक राइज बाकी है। और ए और सी का भीतर जो रिलेशन रहते हैं, आई थिंक आपको बताने का अलग से जरूरत नहीं कि वो 100% का रिलेशन पे रहते हैं। तो ये अगर आपका ए है, ये अगर आपका बी हो गया, तो ये सी जो है ये कहाँ तक जाना चाहिए, ये 789 तक जाना चाहिए। कहाँ से, ये वाला जो जगह है 721 के आसपास से। तो चलिए देखते हैं कि ये 100% का जो टारगेट है इसको हिट करते हैं कि नहीं। दैट्स इट। ये बहुत ही एक आसान सी जगह था। और इधर सी के अंदर भी 5 सबवेव रहते हैं, तो इधर भी ये जा रहे हैं। तो इधर देखिए ये 1 2 3 4 5, बस ये चला गया। तो इसको हम ए बी और सी मार्क कर सकते हैं आई थिंक। तो ये ए बी सी मार्किंग हो गया। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूं कि इसके ऊपर मार्केट को जाना नहीं चाहिए, ठीक है। इधर जब भी इधर ये हाई बना है इसके ऊपर मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूं कि जाएगा। अगर इसके ऊपर जाएगा तो मोस्ट प्रॉब्ली जो बड़ा टाइम फ्रेम पे, जैसे कि 2 आवर का टाइम फ्रेम पे मैं जो थर्ड वेव की बात बोल रहा था वो सही नहीं हो रहा होगा। तो ये छोटा टाइम फ्रेम को यानी कि 1 मिनट या 5 मिनट को देखकर भी मैं अपना 1 आवर 2 आवर इवन 1 डे का काउंट भी बदलता हूँ, क्योंकि प्राइस जो होते हैं वो एक ही होते हैं हर एक टाइम फ्रेम के लिए। अगर मुझे 1 मिनट का टाइम फ्रेम पे ये सही होते हुए नजर नहीं आएगा तो ऑब्वियसली वो 1 डे का टाइम फ्रेम पर भी आज नहीं तो कल वो दिख जाएगा कि वो हमारा काउंट गलत हो गया। तो ये वाला जो हाई है इसके ऊपर अगर मार्केट ने बहुत ऊपर चला गया तो इधर से मोस्ट प्रॉब्ली मैं थोड़ा लॉन्ग काटना चाहूंगा, नहीं तो हमारा एक्चुअल एक्सपेक्टेशन जो है वो है कि मार्केट जो इधर से ऐसा करके थोड़ा नीचे की तरफ ही चले जाए with this much as your stop loss. तो अब सवाल ये आता है कि कल मार्केट अगर सपोज कि इसके आसपास ही ऐसा करके घूम रहे हैं, मार्केट कोई क्लियर डायरेक्शन नहीं दिखा रहा है, तो मैं क्या करूंगा, मैं सुबह पे जाकर एक ही जगह पे यानी कि एक ही स्ट्राइक प्राइस पे कॉल और पुट को सेल करूंगा और मार्केट जो मैंने आज एबीसी दिखा रहा हूं इसके ऊपर चला गया तो ये कॉल साइड पे मैं एक बाई कर लूंगा, यानी कि कॉल साइड को मैं एक डिफाइंड रिस्क कर दूंगा एंड पुट साइड से मैं सेल करना चाहूंगा। इससे क्या होगा कि मार्केट अगर कॉल साइड पे जाएगा तो भी मुझे प्रॉफिट है, और अगर सेम चीज मुझे अगर दिख गया कि मार्केट नीचे की साइड पे जा रहे हैं तो मैं ये वाला जो स्ट्रेटजी है इसको सेम वे पे पुट साइड पे एक बाई करके कॉल साइड से मैं सेल करके अपना जो प्रॉफिट है ये निकालने का कोशिश कर सकता हूं। तो उम्मीद कर रहा हूं कि आप लोगों को मैं ओवरऑल एक वैल्यू प्रोवाइड कर पा रहा हूं। तो आप लोगों को अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो काइंडली आप लोग लाइक और कमेंट के माध्यम से मुझे बताइए। तो अभी के लिए इतना ही, thank you and good bye.